Hey everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. जैसे कि आज फिर BHIC 133 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर्स लाए हुए हैं, जो भारत का इतिहास से है। ये प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया है ये सवाल और आने वाले एग्जाम के लिए भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आज के इस क्लास में टोटल दो क्वेश्चन का आंसर बताया गया है। वीडियो को पूरा तक देखिए और इसको कंप्लीट कीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें दो सवाल हैं, दोनों के दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि पहला सवाल है सूफीवाद आंदोलन क्या था, उसके बाद जो है इसके बाद एक और सवाल है जिसका नाम है अधिग्रहण व्यवस्था से आप क्या समझते हैं। अधिग्रहण व्यवस्था इस बार आने की संभावनाएं है, इसलिए उसको कंप्लीट कर लीजिएगा। क्लियर। चलिए, जैसे कि ये जो है बीएजी प्रोग्राम के सेकेंड ईयर के हिस्ट्री सब्जेक्ट से है, जिसका सब्जेक्ट कोड है BHIC 133। आज इसके बारे में जानेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन है सूफीवाद आंदोलन क्या था, अब इसके बारे में जानते जानते हैं। सूफीवाद सूफीवाद की शुरुआत जो है एक सुधारवादी आंदोलन के रूप में इस्लाम धर्म में हुई है। ठीक है, जैसे सूफीवाद की जो शुरुआत शुरुआत जो है एक सुधार के लिए किया गया था, जिसका जिस जो इस्लाम धर्म से लिया गया था। ठीक है, और यह जो है एक एकेश्वरवादी विचारधारा है जिसकी शुरुआत ईरान से हुई है। अगर आपको ऑब्जेक्टिव टाइम में किसी अदर एग्जाम में पूछे कि सूफीवाद आंदोलन कहाँ से शुरुआत हुई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ईरान से हुई। क्लियर। अब हम लोग समझते हैं सूफीवाद की जो है ना परिभाषा और सूफीवाद आखिर है क्या, इसके बारे में जानते हैं हम लोग। सूफीवाद जो है, सूफी शब्द अरबी भाषा के शब्द सफ़ा से बना हुआ है। जैसे सूफी जो है, सूफीवाद का आप सूफी सूफी शब्द जो है अरबी भाषा के एक शब्द है सफ़ा, मतलब सफ़ा से बना है सूफी, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है जो पवित्रता से लिया जाता है। पवित्रता मतलब पवित्र रूप से जो पवित्र हो वो उससे लिया गया है सूफी। जो आध्यात्मिक लोग पवित्र और सादगीपूर्ण जीवन जीते थे, मतलब कि वो जो आध्यात्मिक जो जैसे कि आध्यात्मिक मतलब पुजारी हुआ गया, बाबा हो गया, वे वे लोग जो है ना पवित्र और सादगीपूर्ण जीवन जीते थे, पवित्र रूप से जीवन जीते थे अपने, और वे सूफी कहलाते थे। जिस तरह से ये आध्यात्मिक जो लोग होते थे उसे ही सूफी कहते थे। क्लियर। सूप जो है यानी सूफीवाद जो है उसी का सूप, सूप का अर्थ होता है ऊन, जो ऊन का लवादा पहनने वाला जो ऊनी कपड़ा होता है ना, सूप का अर्थ वही होता है। जो ऊनी, जैसे कि सूती वस्त्र हुआ, उसी तरह एक प्रकार का ऊनी वस्त्र होता है। जो जो जैसे बाबा लोग का ड्रेस अलग होता है, उसी तरह सूफी का लोग, सूफी का जो है ना ड्रेस जो है ऊनी का बना होता था, उससे उसे जो है ना लबादा पहनने वाला था, मतलब उस वही उन्हीं कपड़ा को पहनने वाला यानी कि सूफी था। क्लियर। सूफी शब्द की जो उत्पत्ति है ये यूनानी भाषा के सोफिया शब्द से भी मानी जाती है। यानी कि सूफी शब्द जो है ना यूनानी भाषा के सोफिया शब्द जो है यूनानी भाषा के सोफिया शब्द से ली गई थी, जिसका अर्थ होता है रहस्यमय ज्ञान, जिसका जो है शाब्दिक अर्थ होता है मतलब कि जिसको किसी को पता ना होता है इसके बारे में, उस उसके ज्ञान को मतलब रहस्यमय ज्ञान इसका अर्थ होता है। महिला रहस्यवादी जो है रबिया और मंसूर बिन हल्लाज, इसमें अगर प्राथमिक सूफी संत थी। देखिए सूफी सूफी आंदोलन में सूफी मत में से सबसे पर, अगर प्रारंभिक महिला, महिला प्रारंभिक सूफी संत जो है दो थी, जिसका नाम महिलवा, जिसका रबिया और मंसूर बिन हल्लाज। क्लियर। अब आपको ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है कि सूफी मत जो था सूफी आंदोलन में प्रारंभिक सूफी सूफी मंत्र कौन थी महिलाओं में, तो इसका आंसर हो जाएगा रबिया और मंसूर बिन हल्लाज। क्लियर। और इसी में जो है एक मंसूर जो थी सेकंड में मंसूर बिन हल्लाज, उसको फांसी दे दी गई। मंसूर ने अपने को अनहलक घोषित किया। ये अनहलक जो है ये सूचना होता है जिसके द्वारा जो ना आत्मा को परमात्मा की स्थिति में तय कर देते हैं, उसी को अनहलक कहते हैं। यानी कि मंसूर ने खुद को अनहलक का घोषित कर दिया कि मैं आत्मा से परमात्मा में की स्थिति में तय कर लिया हूँ। इस तरह से जो ना मंसूर बिन तुगलक अपने आप को अनहलक घोषित कर दिया। और उसके बाद भारत में दिल्ली सल्तनत की स्थापना से पहले ही सूफी संतों का आगमन प्रारंभ हो चुका था। यानी कि जो दिल्ली सल्तनत है उसकी शुरुआत से पहले ही सूफी आंदोलन मतलब सूफी भारत में था। उसके बाद बारहवीं शताब्दी मतलब बारहवीं शताब्दी तक जो है ना सूफी संप्रदाय का लगभग चौदह सॉरी चौदह सिलसिलों में विभाजन हो गया था। ये जो है सूफी जो है ना चौदह सिलसिलों में विभाजित हो गया था। ये चौदह सिलसिले जो है ना ये हर एक विद्वान का जो है ना अलग अलग बताया गया है। ये अभी तक कंफर्म नहीं है कि चौदह ही था। चलिए इसके आगे और भी है, इसके बारे में हम लोग समझेंगे सिलसिलों के बारे में। जैसे कि है पॉइंट में सूफी मत के विभिन्न संप्रदाय। सूफी मत आगे चलकर विभिन्न सिलसिलों यानी कि संप्रदायों में विभाजित हो गया। इन संप्रदायों की जो है निश्चित निश्चित संख्या के बारे में मतभेद है, मतलब जैसे कि अलग अलग विद्वानों का अलग अलग कहना है। इनकी संख्या जो है 175 तक मानी जाती है। जैसे कि इससे पहले बारहवीं शताब्दी में सूफी संप्रदाय चौदह सिलसिलों में विभाजित हो गई थी और कहीं इसी को जैसे अभी बताया ये निश्चित संख्या नहीं मानी जाती है, इसलिए इसको जो ना एक से 175 तक इसकी संख्याएं मानी जाती है, यानी कि सूफी संत की संप्रदायों की संख्या 175 तक मानी जाती है। अबुल फजल जो इतिहासकार थे, जो अबुल फजल आईने अकबरी लिखी थी, मतलब कि अकबर के जीवनी पर आधारित एक पुस्तक लिखी थी, पुस्तक लिखा जिनका नाम आईन अकबरी था, उसमें भी यह दर्शाया गया है कि यह चौदह सिलसिलों का उल्लेख किया है। सूफी आंदोलन ने, सूफियों ने चौदह संप्रदायों की व्याख्या किया है, उल्लेख किया है। इन संप्रदायों में से जो है ना भारत में प्रमुख रूप से चार संप्रदाय थे।
जैसे कि कोई विद्वान 175 तक कह रहा है, उस 175 में चार ऐसे संप्रदाय थे जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। उनका नाम जो है पहला चिश्ती, सुहरावर्दी, कादरी और नक्शबंदी, ये सबसे प्रसिद्ध थे। रिपीट, चिश्ती, सुहरावर्दी, कादरी और नक्शबंदी ये सबसे प्रसिद्ध थे। जैसे सूफियों के निवास स्थान जो ना खानका कहलाते थे। जैसे जहाँ सूफियाँ रहते थे उसको खानका कहा जाता है। राज्य नियंत्रण से मुक्त आध्यात्मिक क्षेत्र को सूफी शब्दावली में विलासत सॉरी विलायत कहा गया है। जैसे कि राज्य नियंत्रण से मुक्त, जैसे कि गवर्नमेंट से छुटकारा, मतलब गवर्नमेंट के अंतर्गत नहीं आने के वाले आध्यात्मिक क्षेत्र जो है, जहाँ धार्मिक क्षेत्र, आध्यात्मिक क्षेत्र, उसको सूफी शब्दावली में विलायत कहा गया। क्लियर। उसके सूफी संत के उत्तराधिकारी को वली कहते थे। सूफी संत में जो भी उत्तराधिकारी होते थे, जो भी अधिकारी होते थे, जो भी मतलब मंत्री मन, एक प्रकार का मंत्रिमंडल में से कह सकते हैं उत्तराधिकारी, तो उसको वली कहते हैं। ठीक है, वली कहते थे। उसके बाद जैसे आगे है सूफी संतों की जीवन और सिद्धांत। सूफी संत सादगी और पवित्रता का जीवन व्यतीत करते थे। जैसा कि सूफी का शब्द ही होता है पवित्र, पवित्रता, तो वहाँ के सूफी संत के लोग भी वह पवित्रता और, और सादगी के रूप में अपना जीवन व्यतीत करते थे। उन्होंने स्वेच्छा से निर्धनता को स्वीकारा था और वे जो है ना व्यक्तिगत संपत्ति को आत्मिक विकास के लिए बाधक समझते थे। मतलब जो भी संपत्ति होती थी वो आध्यात्मिक के लिए दान पूर्ण कर सकते थे, ऐसे हो, ऐसे होते थे। और उनके निवास स्थान जो है ना आमतौर पर मिट्टी के बने होते थे। जो भी निवास सूफी मत थे वे सभी उसके जो निवास स्थान थे वो मिट्टी के घर थे, मिट्टी के। जैसे कि इससे पहले सूफियों के निवास स्थान खानका कहलाते थे, वही खानका जो है ना मिट्टी के बने होते थे। यद्यपि इन संतों में से अनेकों ने विवाह किया था, मतलब सूफियों ने भी शादी शादी किया था, शादी किया था, परंतु उन्होंने सादगी का जीवन नहीं त्यागा। क्लियर। सुल्तान की ओर से इन संतों को, को पद और धन दोनों देने का प्रस्ताव किया जाता था। जैसे कि कोई सुल्तान था, सुल्तानों का, सुल्तानों के द्वारा ये आदेश था कि इन संतों को जो है ना पद और धन दोनों, दोनों देने की दे सकते हो, लेकिन दे, ले, दे सकते हो। और ये सुल्तानों से अपने लिए कोई भी पदवी स्वीकार नहीं करते थे। मतलब कि जो सूफी सूफियों थी वे सुल्तानों के जो द्वारा पद और धन देते थे, उसमें से इसके कोई इच्छुक नहीं थे कि हमें मिलना ही चाहिए या ऐसा पद मिले या इतना रुपया मिले, और ना ही कोई वजीफा ही लेते थे। क्लियर। आगे है जैसे कि जनता को स्वेच्छा से इन्हें दान करती थी, उसी में से गुजारा करते थे। कभी-कभी ये संत भूखों मरने लगते थे, परंतु ऐसी स्थिति में भी राजा या अमीरों ने धन की याचना नहीं करते थे। जैसे कि कभी-कभी जो है ना ये जैसे कि ये सूफी संत होते थे, वे धन की मांग नहीं करते थे, कोई पद की मांग नहीं करते थे। जनता जहाँ जनता स्वेच्छा से जितनी दे रहे थे तो वे वे एक्सेप्ट कर लेते थे, वे उसे एकत्रित कर लेते थे, ना नहीं करते थे। उसके बाद कभी कभी जो है ना ये संत जो है भूखा मर जाते थे, तो भूखमरी के कारण, पैसों के कारण, अनाजों के कारण वे कई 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 भूखों से मर जाते थे। परंतु जो है ना ऐसी स्थिति में भी जो राजा या अमीर होते थे वे धन की याचना नहीं करते थे। और इस तरह से जो है सूफी आंदोलन के महत्वपूर्ण पहलू को समझें और आप इस तरह से आप आंसर लिख सकते हो। और नेक्स्ट क्वेश्चन आज के हैं, अधिग्रहण व्यवस्था से आप क्या समझते हैं? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बन रह सकता है आपके एग्जाम के लिए, इसलिए इसको कंप्लीट करके ही जाना है। क्लियर? जैसे क्वेश्चन नंबर टू है, अधिग्रहण व्यवस्था से आप क्या समझते हैं? इंपॉर्टेंट है। अब समझते हैं अधिग्रहण व्यवस्था। अधिग्रहण व्यवस्था जो है कई समकालीन विवरणों में खासकर यूरोपीय यात्रियों के इस प्रथा का जिक्र मिलता है कि जैसे अधिग्रहण व्यवस्था जो है ना यूरोपीय यात्रियां जो करती थी उसके अंतर्गत ये इसका इस प्रथा का जिक्र मिलता है। कुलीन की मृत्यु के बाद सम्राट उसकी संपदा मतलब उसकी संपत्ति अधिग्रहित कर लेता था, इसे ही अधिग्रहण नाम अधिग्रहण के नाम से जाना जाता है। सिंपल वे में कह सकते हैं कि अधिग्रहण व्यवस्था जो है कुलीन वर्ग के मृत्यु के बाद जो है उसकी सारी संपत्ति को हड़प लेती थी या अपने अंदर अधिकृत कर लेती थी, उसे ही अधिग्रहण व्यवस्था के नाम से जाना जाता है। ये अधिग्रहण व्यवस्था क्यों लागू किया गया था, इसे इसका मुख्य कारण जो था, अक्सर कुलीन राज्य जो है कुलीन वर्ग के कुलीन कुलीन राज्य कुलीन वर्ग के लोग कर्ज लिया करते थे और वे कर्ज चुकता नहीं कर पाने के कारण जब और कर्ज जो चुकता नहीं कर पाते थे मतलब उसके पास जब तक वो उसकी मृत्यु ना हो जाती थी तब तक वो भुगतान ही नहीं कर पाते, मतलब कि जो कर्ज लिए जाते थे वो अपनी मृत्यु से मतलब चुकता कर पाते थे, मतलब कि जिनके उनकी मृत्यु तक भुगतान नहीं हो पाता था। कुलीनों की संपत्ति के अधिग्रहण और राज्य की मांग में समायोजन तथा बची हुई संपत्ति का उसके उत्तराधिकारियों में बंटवारे का काम खाने समा क्या करता था। कुलीन राज्य जो है कुलीन वर्ग की मृत्यु के बाद जो उस वो अगर कर्ज लेते थे, अगर उसकी मृत्यु के बाद जो है बची हुई जितने भी संपत्ति होती थी वे सभी संपत्ति को राज्य के अंतर्गत जो है अधिग्रहित कर लेना था। उसका काम जो है खान एक समा क्या करता था। क्लियर? खाने समा क्या करता था। कभी कभी जो है ना सम्राट स्वयं इस्लामी उत्तराधिकार कानून की परवाह न करते हुए संपत्ति का बंटवारा अपनी इच्छा अनुसार उत्तराधिकारियों के बीच दे कर देता था। जैसे कि ये मृत्यु के बाद मतलब कुलीन वर्गों की मृत्यु के बाद खान ए सामा इसके बंटवारा करेगा, उसके उसके अलावा जो है कभी कभी सम्राट जो है खुद से इसकी बंटवारा जो है ना खुद से कर लेता था। और ऐसा प्रतीत होता है कि अधिकांश मामलों में सम्राट की इच्छा ही सर्वोपरि होती थी। और ऐसा प्रतीत ऐसा ऐसा महसूस होता है कि जो भी यदि सम्राट होते थे वो जो भी सोचते थे वे सबसे ज़्यादा सबसे उच्च होती थी। वे सम्राट की इच्छा जो होती है वे सबसे ज़्यादा सर्वोपरि होती थी, सबसे उच्च होती थी। कभी-कभी राज्य पूरी संपत्ति संपत्ति की जब्ती पर जोर देता था। मतलब कभी कभी जो है ना राज्य राज्य की पूरी संपत्ति, मतलब जो कुलीन राज्य था उसकी संपत्ति को हड़पना चाहते थे, जब्ती कर लेते थे, जब्त कर लेने पर जोर भी देता था सम्राट ने। सोलह सौ सोलह सौ छियासठ में ईस्वी में जो है ना औरंगजेब ने फरमान जारी किया कि उत्तराधिकारी कुलीन की मृत्यु के बाद उसकी सारी संपत्ति राज्य कोष में जमा करवानी होगी। जैसे कि औरंगजेब ने यह फरमान जारी किया, औरंगजेब ने यह आदेश दिया, यह लागू नियम लागू किया कि कुलीन वर्ग की जो मृत्यु होगी उसके बाद उस उसके राज्य की सारी संपत्ति जो है ना राज्य की राज्य कोष में जमा करवा करनी होगी। ये औरंगजेब ने सोलह सौ छियासठ ईस्वी में लागू किया। उसके बाद सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में जो ना औरंगजेब के शासनकाल में ही फरमान द्वारा जो इसकी पुष्टि की, की गई, जिसमें अधिकारियों को उन कुलीन कुलीनों की संपत्ति जब्त ना करने का आदेश दिया गया। जैसे सोलह सौ इक्यानवे में उसकी जो है संपत्ति को जब्त ना करने के लिए आदेश दिया गया, जिनके उनका उत्तराधिकारी राज्य सेवा में कार्यरत थे, क्योंकि उनसे मुतावला मुतावला के भुगतान के लिए कहा जाता था। ये मुतावला मुतावला जो है ना राज्य की मांग होगा, मुतावला का अर्थ होगा राज्य की मांग के भुगतान के लिए कहा जा सकता था। कि जैसे कि कुलीन वर्ग की मृत्यु के बाद जो है ना उसके मुतावला के भुगतान के लिए कहा जाता था। मुतावला मतलब राज्य की मांग की भुगतान के लिए कहा जाता था। और इस तरह से जो है अधिक अधिग्रहण व्यवस्था कंप्लीट होती है। और आज के सेशन में दो सवालों को संपूर्ण रूप से बेहतरीन तरीके से समझाने का प्रयास किया। और आज की जो है ये दोनों के दोनों सवाल बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जैसे कि सूफी आंदोलन भी आपको पता होगा कि इससे पहले जो एग्ज़ाम आप दिए होंगे उसमें भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान रहा सूफी आंदोलन की। और उसके बाद अभी जो वर्तमान समय में आप पढ़ रहे हैं, आपके वर्तमान समय में जो एग्ज़ाम होने वाली है उसके लिए भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। और बात रही अधिग्रहण व्यवस्था, ये भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए। हो सकता है कि आपके एग्ज़ाम में बन सकता है यह क्वेश्चन, इसलिए इसको कंप्लीट कर लीजिए। इसलिए हम आप सबों के बीच ये क्वेश्चन लाए हैं जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्लियर? और हमारे साथ जुड़े रहिए, बहुत ही जल्द, बहुत ही कम समय में, बहुत ही बेहतर तरीके से आपको हम लोग हेल्प करेंगे। और थोड़े से यदि आप हमें भी सपोर्ट करते हैं तो बेहतरीन रूप से आपको हेल्प मिलेगी एग्ज़ाम के लिए। और सभी हमारे चैनल टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइए, जिनका नाम फिर IGNOU free assignment है, और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, ताकि next question, next important question जो आएंगे तो आपको नोटिफिकेशन के अनुसार आपको जानकारी मिल जाएगी और आप कंप्लीट कर सको और एग्जाम में कुछ बेहतर कर सको। इसलिए बेल आइकन को ज़रूर दबा दें और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं कि किस तरह से रहा और समझ में आया या नहीं, और उसके बाद अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you so much.